Tata Curvv जो बहुत दिनों से बहुत ही ज़्यादा लाइमलाइट में थी, लेकिन ये कार कब इंडिया में आने वाली थी इसके बारे में कोई भी न्यूज़ नहीं था। लेकिन अभी भारत मोबिलिटी एक्सपो 2024 में इस बाइक को रिवील कर दिया गया है और ये एक प्रोडक्शन रेडी मॉडल है, मतलब इसमें ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं मिलेगा। यही कार इंडिया में आ जाएगी। इस कार को अगर ध्यान से देखेंगे तो इस कार में जो डिज़ाइन एलिमेंट का यूज़ किया गया है ये मोस्टली नेक्सॉन कार के ऊपर बेस करते हुए ही इसको बनाया गया है, लेकिन बहुत सारा चीज़ नेक्सॉन, हैरियर और सफारी से मैच करती है। 18 इंच की व्हील मिलती है इस कार में और मैक्सिमम चीज़ इस कार में जो है वो नेक्सॉन के ऊपर ही है, क्योंकि इसका जो प्लेटफॉर्म है ये नेक्सॉन वाला प्लेटफॉर्म ही यहाँ पे यूज़ किया गया है। ये एक कूपे स्टाइल SUV होने वाली है जो बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो सकती है मेरे ख्याल से, क्योंकि नेक्सॉन बहुत ज़्यादा पॉपुलर है और इसी कार को अगर एक सेडान फॉर्मेट में लाया जाएगा तो वो भी बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो सकती है। सबसे पहले यही सुनने को मिल रहा था ये कार मतलब Tata Curvv जब इंडिया में आएगी तो फर्स्ट में आएगी ईवी के साथ, मतलब इलेक्ट्रिक व्हीकल होके ये कार इंडिया में लॉन्च हो सकती है। लेकिन अभी के टाइम में जो पता चल रहा है सबसे पहले ये कार आएगी पेट्रोल और डीजल में ही, बाद में जाके ये भी ईवी फॉर्मेट में आने वाली है। इंजन की अगर बात किया जाए तो वही 1.5 लीटर डीजल के साथ ये कार इंडिया में आएगी। इसके साथ साथ यहाँ पे एक 1.2 लीटर टर्बो पेट्रोल और 1.5 लीटर नॉर्मल पेट्रोल इंजन भी देखने को मिलेगा, जो अभी नेक्सॉन में भी मिलती है और उसके साथ साथ Altroz में भी मिलती है। यही सारे ऑप्शन के साथ सबसे पहले ये कार इंडिया में आएगी। और यही भारत मोबिलिटी एक्सपो 2024 में Tata Altroz Racer एडिशन को भी दिखाया गया है। और ये कार बहुत पहले भी एक बार दिखाया गया था, लेकिन उसके बाद इसका कब लॉन्च होगा या फिर कब ये इंडिया में देखने को मिल जाएगा इसके बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं था। लेकिन बहुत ही जल्दी ये कार ऑफिशियल इंडिया में लॉन्च भी होने वाली है, क्योंकि इसका जो भी स्पाइड शॉट मतलब टेस्टिंग करते हुए जो भी देखा गया था ये बहुत बार देखा गया है ऑलरेडी, उसका टेस्टिंग भी कंप्लीट हो गया। ये कार डुअल टोन कलर में आएगी और यहाँ पे सनरूफ, उसके साथ साथ बहुत सारे नए नए फीचर्स, नई टच स्क्रीन जो बहुत लंबी और बड़ी होने वाली है, एक नई इंजन और एक नई ट्रांसमिशन के साथ ये कार इंडिया में लॉन्च हो जाएगी बहुत ही जल्दी। और भी एक न्यूज़ है टाटा की तरफ से ही, और टाटा नेक्सॉन जो बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, पहले तो ये आती थी सिर्फ और सिर्फ पेट्रोल और डीजल में, उसके बाद बैटरी के साथ मतलब ईवी फॉर्मेट में भी आई और अभी ये कार सीएनजी में भी आने वाली है और इसको भी दिखाया गया है भारत मोबिलिटी एक्सपो 2024 में। और यहाँ पे वही कॉन्सेप्ट का यूज़ किया गया है, मतलब डुअल सिलेंडर ये सीएनजी टैंक के साथ आएगी और यहाँ पे स्पेस उतना ज़्यादा कुछ नहीं लेगी ये जगह पे, मतलब अभी भी बूट स्पेस बहुत ज़्यादा ही मिलने वाली है। और बहुत ही जल्दी सारे कार्स में जो अभी सीएनजी के साथ मिलती है टाटा की तरफ से, वो सब कार में ऑटोमेटिक गियरबॉक्स भी देखने को मिलेगा, जो एक बहुत ही रेवोल्यूशन होने वाली है Indian Car Market के लिए, क्योंकि अभी के टाइम में कोई भी ऐसी कार नहीं है जहां पे सीएनजी मिलती है लेकिन उसके साथ ऑटोमेटिक गियर बॉक्स भी मिलती है। ये भी फर्स्ट टाटा की कार्स में ही देखने को मिलेगा। और भी एक न्यूज़ आ रही है टाटा की तरफ से, टाटा अभी इंडिया की सबसे ज़्यादा वैल्यूएबल ऑटोमेकर के नाम पे सबसे ऊपर में है और ये एक बहुत ही बड़ा टाइटल है क्योंकि ये टाइटल बहुत सालों से सिर्फ और सिर्फ मारुति सुजुकी को ही मिलता आ रहा था, लेकिन अभी ये थोड़ा बहुत चेंज हो गया है और अभी टाटा ही है इंडिया का मोस्ट वैल्यूएबल ऑटोमेकर। और भी एक न्यूज़ आ रही है Tata Motors की तरफ से, टाटा शायद बहुत जल्दी बाहर की मार्केट में भी टाटा की कार्स को लॉन्च करेगी। मतलब अभी के टाइम में जो जो कंट्री में लैंड रोवर या फिर जैगुआर कार्स बिकती है, शायद उसमें से कुछ कंट्री में टाटा की कार्स को भी लॉन्च किया जाएगा, क्योंकि already Land Rover and Jaguar का कार्स बहुत ज़्यादा पॉपुलर है और उसी के साथ अगर टाटा की कार्स भी जाएगी, ये इतनी अच्छी लुक्स और इतनी अच्छी बिल्ड क्वालिटी सब कुछ इतना अच्छा मिलता है अभी के टाइम में, ये सब लेके अगर बाहर में भी जाएगी तो शायद वहाँ पे भी पॉपुलर हो सकती है ये इंडियन कार ब्रांड। तो ये भी शायद बहुत अच्छी एक मूव हो सकती है टाटा की तरफ से।